इस कारिक्रम के पुनियार जख हैं राजिस्थान का प्राचीन तम अतिशे शेत्र भुसावर जहां पदमासन मुद्रा में विराजमान है 15 सवर्ष प्राचीन अतिशे कारी प्रथम तीर्थनकर भगवान आदीनात की प्रतिमा भरतपुर जिले से करीब 60 किलोमेटर दूर बयाना से 30 किलोमेटर एवँ महावीर जी से 60 किलोमेटर और मत्रव 84 से 90 किलोमेटर की दूरी पे स्थिद इस छेत्र पर पूर्व में भवयरे में विराजेत एवं वरतमान में नवनिर्वित मंदर में विराजमान इस प्रतमाजी के दर्शन मात्र से जहां भक्तों के मन को असीम शांती मिलती है तो वही समस्त ब मंदर जी में आज भी विद्यमान हैं जिसका साक्षा तो धरन शेत्र में मूनलाएक भगवान के अलावा मुगल काल से भी पूर्व की कई प्राचिन प्रतमाएं हैं जिनके दर्शनों का लाब भी भक्तों को हमेशा मिलता रहता है अतिशेकारी शेत्र पर निर्वित किये दान एवं सहोग राशी दैने के लिए दी गई डीटेल्स नोट करें पावितरतल जलें जनमाप सेच्चा मेते श्पाहा जनमाप सेच्चा में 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 जनमा पारवरिक सुक्षान्तिक सम्रद्धी आवं स्वास्त लाभेतु शिरी रिसब जैन नी तुझेन पुत्र दरपण जैन सपरलवारसे निवासी लखनव। एवम सिरी आकास जेन, आरब जेन, सपरवारसे निवासी देरादून एवम सिरी अनुराग जेन, हरसिज जेन के जन्र दिवस पर सपरवारसे निवासी मेरट इमसरी बिनोत कुमार जेन, अफशेक जेन, स्रीमती रजनी जेन, मेगा जेन, आरणा जेन, सपरवारसे निवासी पांडवनगर दहली नरेश चंजी जेन, अंजना जेन, पुत्र मनीश जेन, निदी जेन, लोकेश जेन, चंचल जेन, नितिन जेन, छाया जेन, सूभी, तनमे, निसा जेन, निवासी फ्रोजपुट जिरका, एवन सिरी सुकमाल जेन, अफशेक जेन, अरनप जेन, निवासी देली, एवन सिरी मनी जैन, दीपक जैन, देवेंदर जैन, रभी जैन, रिद्दित जैन, श्वाती जैन, नवासी एटा, इम स्रीमती, सीमा जैन, स्वदेश जैन, सपरवारस नवासी देली, इम स्री बिजय कुमार जैन, संतोष जैन, सपरवारस नवासी, सूर्य नगर देली, पुजारी गान, द पत्रमारी, पुश्मारी, पलमारी, राष्टमारी, देशमारी, विश्मारी, वेताल सागनिभयं, वेधनिया, सर मुहनिया, सर करमाष्टक, हो उम्सुदर्सन माराच्च, चक्रविकम् तेजवल शोर वीड सांती, पुश्मारी, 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 वेताल सागनिभयं, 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 लुक पुर्मुक्षार्प भप्तू अब नमो अरति भख्वते पिछी डोसकलमसनाई, दिब्बेत एजयों मोर्ण मैं, सांती नाताई, सांती कराई सर्व बिधनपनासनाई बीगनपनासनाई, सर्व रोगा मृतु बिनासनाई, सर्व शाम डामर बिनासनाई ओम राम रीम रूम रह रहा है आसी आओ सानमे सर्व देशाच चद्रू सजंग तथेप सर्विश्वा सथेप महराज मुनी एक्सवाट यो दिश्टर साकर जी महराज के सानमे आज की सान्ती दारागे पुण्यर्जग देखने सुन्दे वाले पुजारी गंड दर्सनार्थि गंड अर्व सान्तिम कुरू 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 पुष्टिम कुरू कुरू बसट स्वाहाँ सांती से रोधा जनिस्वर सासनाना, सांती निरंतर तपो भाविताना, सांती कसाय जै जस्मित वे विवाना, सांती स्वाव मेमान मभागताना, संपो जकाना, प्रत्पालकाना, प्यति इंद्र सामन तपो धनाना, देशा से राष्टा से पुरा से राग्या, अरो तुशांति बगवन जेनेंदा आदिनाद भगवान के दर्वार में अपन सभी बैठे हैं भुसाबर इसे कहते हैं लेकर मुझे ऐसे लगता है कि इसका नाम कभी रिशबपुर रहा होगा रिशबपुर से अब्रंस हो करके उसह पर हुआ और फिर देशी भासा में बदलता हुआ भुसाबर हो गया तो ये प्राचीन नगर है माभीर जी से 50 किलूमिटर है कामा से 100 किलूमिटर है और इस नगर में जहां भी खोदाई होती है कोई ना कोई जैन प्रतीक जैन तिर्थंक का प्रतिमा नकलती है आदिनाद भगवान की अतिशाकारी मंगल में सुभ प्रतिमा है जिस पर कोई संबत नहीं है ऐसे लगता है कि जैसे चोथे काल की प्रतिमा हो निश्चित रूप से पवित्र भूमी है और यहां की दर्सन बंदन करके लोग आनन्दित हो युदिश्टर सागर जी महराज ने काफी पुरसार्थ किया है एक तरफ मुनिसुब्रद भगवान दूसरे तरफ बर्दमान महामीर भगवान की भी सुन्दर जिन प्रतिमाएं है निश्चित रूप से प्रतिक शावक को श्तीर्थ का दर्सन करके अपने जीवन को पवित्र बनाना चाहिए इस कारिकर्म के पुनियार जगते चांद मल धन्ना लाल पाटनी परिवार सुजानगड कोलकाता रानी गंच पश्यम बंगाल श्री प्रेमचंद्र श्री राजेश श्री मती प्रीती श्री राजीव श्री मती शालू सुश्री यशिका श्री श्री श्रेयांस जी प्रतिक् राशी एवं उमंग जैन पाटनी